Hello everyone, welcome to study IQ. So friends, हम gc leong की सीरीज स्टार्ट कर चुके हैं, आप लोगों को पता ही होगा। अर्लियर हमने दो चैप्टर कवर कर भी चुके हैं। आज आपका थर्ड चैप्टर जो है वो हम डिस्कस करने वाले हैं और देखते हैं कि थर्ड चैप्टर किस चीज से रिलेटेड है, क्या बेसिक फिनोमेना थर्ड चैप्टर के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो राइट there हमारे पास चैप्टर थर्ड जो होगा it is related to the volcanism and earthquake. तो यहाँ पे हम volcanism और earthquake के बारे में बेसिक डिटेल समझेंगे। हम जानने की कोशिश करेंगे कि volcanism और earthquake से रिलेटेड क्या बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं जिनके बारे में आपको नॉलेज होना इज एट मोस्ट इंपॉर्टेंट जरूरी होता है। सो राइट here चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। आपको पता होगा, देखो volcanism और earthquake दोनों की जब मैं बात करता हूं तो सबसे पहले तो मुझे नजर आता है both are related to the movement of earth surface. ठीक है, movement of earth material, that is a different aspect कि earthquake जो होता है वो एक सडन मूवमेंट होता है, और when it comes to volcanism तो volcanism आपका some time it can be fast, some time it can be slow, मतलब कैटास्ट्रोफिक भी होता है और डायस्ट्रोफिक भी हो सकता है, मतलब out of the sudden event भी हो सकता है और बहुत स्लोली लावा समटाइम आउटपोर होता तो वो भी एक volcanism की कंडीशन जो है आपकी वो एस्टेब्लिश हो जाती है। इन दोनों के बारे में डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे और आपसे exam से रिलेटेड क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं यूपीएससी के अंदर उसको भी हम जानने की कोशिश करेंगे। और सिर्फ यूपीएससी ही नहीं, इसके अलावा अदर जो आपकी एग्जाम्स होंगे उसमें भी volcanism से रिलेटेड क्वेश्चंस को हम यहाँ पे कवर कर सकते हैं। सो राइट here मुझे पता लगता है कि पहले तो volcanism को अगर मैं हल्का सा अंडरस्टैंड करूं तो राइट here आपको आने की जरूरत होगी कि सबसे बेसिक चीज कि why volcanism happens, why volcanism happens, volcanism होता क्यों है, क्या कारण होता है जिसकी वजह से volcanism डेवलप होता है। तो you can understand कि जब मैं अर्थ की बात करता हूं तो अर्थ के इंटीरियर में जाते हैं जब हम, तो टेम्परेचर क्या होता है, राइज होता है। टेम्परेचर जो है वो राइज करेगा तो डेफिनेटली जब टेम्परेचर राइज करता है आपके अर्थ में के इंटीरियर में जाने पे, तो मुझे पता है कि हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर तक आपका हाई टेम्परेचर से लेके लो टेम्परेचर आपका हीट जो है वो ट्रांसफर होता है। High temperature to low temperature क्या होगा, आपका हीट ट्रांसफर जो है वो देखने को मिल जाता है। और अब हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर जब आपका हीट ट्रांसफर देखने को मिलेगा तो राइट there मुझे पता लगता है कि वो अलग-अलग मोड से हीट ट्रांसफर होता है। जैसे कि आपने काफी बार देखा होगा कि आप आयरन रोड लेते हैं, आप उसको गर्म करने की कोशिश करते हैं तो हीट ट्रांसफर तो उस एंड से उस एंड पे भी होता है, मतलब जिस एंड को आप गर्म करना चाहते हैं उससे दूसरे एंड की तरफ भी डेफिनेटली हीट तो ट्रांसफर होती है, लेकिन उस मोड को बोलते हैं कंडक्शन। तो मतलब सॉलिड में क्या होता है आपका कंडक्शन टेक प्लेस होता है। सॉलिड में क्या होगा आपका कंडक्शन जो है वो हो जाता है। लेकिन जब मैं लिक्विड की बात करता हूं तो आपने देखा होगा अगर आप अपने गैस पे किसी भी बर्तन को रख के जब पानी गर्म करते हैं तो आपने देखा होगा छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स गर्म होने के बाद वो ऊपर मूव करना शुरू करते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम, कन्वेक्शन बोलते हैं।
That mode of heat transfer will be named as convection. हालांकि एक और मोड ऑफ हीट ट्रांसफर भी होता है जो होता है रेडिएशन। रेडिएशन का मतलब होता है अगर आपका एक मीडियम से दूसरे मीडियम के बीच में या एक सोर्स से आपके रिसीवर के बीच में अगर कोई भी मीडियम नहीं होगा तो उस केस में आपकी हीट ट्रांसफर होगी रेडिएशन से। जैसे काफी बार आपने सुना होगा कि radiation of sun reaching to the earth, तो मतलब सन के रेडिएशन जो है आपके अर्थ तक पहुंचते हैं वो आपका रेडिएशन कहलाता है। सो ये डिफरेंस आपका नजर आता है, सॉलिड में कंडक्शन होगा, लिक्विड में कन्वेक्शन होगा, और अगर कोई मीडियम नहीं है तो रेडिएशन होगा। तो आपको भी पता है अर्थ का इंटीरियर तो क्या है, मॉल्टन स्टेज में है। बताइए अर्थ का इंटीरियर कैसा है? डेफिनेटली किस स्टेज में अर्थ का इंटीरियर? अर्थ का इंटीरियर आपका है मॉल्टन स्टेज में। तो अगर मॉल्टन है तो मतलब क्या है, लिक्विड है, फ्लूइड की फॉर्म में है, और फ्लूइड के अंदर आपका कंडक्शन नहीं कन्वेक्शन होता है। तो राइट देयर, जैसे आपके वाटर मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं गर्म करने के बाद में, सिमिलर वे से ही आपका क्या होगा, अर्थ के इंटीरियर से मेंटल पार्ट जो है वो भी क्या करेगा, मूव करेगा। अब इस केस में क्या होगा, जब आपका लावा आउटपोर करता है तो इसी को हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं इसको rising limb of convection current. इसको किस नाम से जानते हैं हम, rising limbs of convection current. Convection कहां से आया वर्ड? कन्वेक्शन वर्ड आया आपके हीट ट्रांसफर से। तो जब आपका हीट ट्रांसफर देखने को मिलेगा तो लिम्स जो है वो राइज करेंगे, and we will call it rising limb of convection current. इसको बड़ी आसानी से हम rising limb of convection current के नाम से एब्रीवेट करते हैं, जानते हैं। तो rising limb of convection current main कारण होता है। तो अगर मैं बात करता हूं आपकी Vulcanism के मेन रीजन की, तो Vulcanism का मेन रीजन था आपका हीट ट्रांसफर। ठीक है, आपका मेन रीजन जो Vulcanism का नजर आया वो हमारा था हीट ट्रांसफर। अब आपको भी पता है जब हीट ट्रांसफर होता है, जब लावा आउटपोर होता है, जब Vulcanism होता है, तो उस केस में क्या होगा, ये देखिए यहाँ पे कंडीशन ये आती है कि जब भी लावा आउटपोर होगा तो लावा सॉलिडिफाई होगा, या तो लावा यहाँ पे आके कहीं सॉलिडिफाई होना शुरू होगा, या फिर हो सकता है लावा अर्थ के इंटीरियर के अंदर भी सॉलिडिफाई होना शुरू हो जाए। मतलब यहां से जब लावा आउटपोर होता है, जब भी Vulcanism होता है, तो आपके लैंडफॉर्म्स जो हैं वो डेवलप होंगे, राइट। उस केस में क्या होगा, आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लैंडफॉर्म्स जो हैं डेवलप होते हैं। जब भी आपका Vulcanism होता है, इरप्शन होता है, लावा बाहर निकलता है, तो आपके लैंडफॉर्म डेवलप होते हैं। अब लैंडफॉर्म होते हैं दो टाइप के, कौन से कौन से? अगर लैंडफॉर्म आपके आउटर सरफेस पे डेवलप हो रहे हैं तो इसको बोलते हैं एक्सट्रूसिव लैंडफॉर्म। ठीक है, जब आपके लैंडफॉर्म डेवलप हुए बाहर की साइड पे, आउटसाइड पे, तो उसको बोलते हैं एक्सट्रूसिव लैंडफॉर्म। और जब आपका लैंडफॉर्म इनसाइड द अर्थ बनेगा तो इसको बोलते हैं हम इंट्रूसिव लैंडफॉर्म। तो हमने दो चीजें समझी हैं यहाँ पे कि लैंडफॉर्म जब लावा आउटपोर होता है तो डिपॉजिट होगा, कहीं ना कहीं सॉलिडिफाई होगा। अगर वो सरफेस के ऊपर सॉलिडिफाई होता है तो उस लावा को हम एक्सट्रूसिव लैंडफॉर्म के नाम से जानते हैं, और अगर वो अर्थ के इंटीरियर में कूल डाउन हो जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, आपका इंट्रूसिव लैंडफॉर्म के नाम से जानते हैं। और यहाँ पे बड़े इंटरेस्टिंग वे से हम डिस्कस करेंगे कि कौन से कौन से मेरे इंट्रूसिव लैंडफॉर्म होते हैं और कौन से कौन से मेरे ऐसे लैंडफॉर्म होते हैं जिनको हम एक्सट्रूसिव लैंडफॉर्म के नाम से जानते हैं। लेकिन हाँ, लोकेशन के बेस पे अगर आउटसाइड सरफेस है तो एक्सट्रूसिव होगा, इनसाइड सरफेस होगा तो इंट्रूसिव लैंडफॉर्म्स होंगे। सो राइट हियर मुझे एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो नजर आती है वो ये होता है कि आपके जो लैंडफॉर्म्स हैं, जैसा मैंने पहले बताया आपको कि हम दो कैटेगरी में उनको डिवाइड करते हैं, एक होता है एक्सट्रूसिव लैंडफॉर्म और दूसरा आपके क्या होते हैं इंट्रूसिव लैंडफॉर्म। जो लैंडफॉर्म आपका या मैग्मा या क्रस्ट के बाहर आके डेवलप होगा, अगर आउटसाइड पे डेवलप होगा तो वो क्या कहलाएगा आपका एक्सट्रूसिव कहलाएगा। इफ समथिंग इज आउटसाइड तो वो एक्सट्रूसिव कहलाएगा। अगर वही मैग्मा अगर inside the earth, within the earth अगर कूल हो जाता है तो उस केस में ये क्या होगा आपका, ये इंट्रूसिव लैंडफॉर्म कहलाएगा। विद इन द अर्थ क्रस्ट होगा तो इंट्रूसिव लैंडफॉर्म के नाम से जाना जाएगा। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि जब हम इंट्रूसिव लैंडफॉर्म की बात करते हैं, मतलब मैग्मा जब inside the earth cool down हो जाता है तो उसको हम सम टाइम एब्रीविएट करते हैं किसके नाम से भी, प्लूटोनिक लैंडफॉर्म के नाम से भी। ये क्या होगा आपका, प्लूटोनिक लैंडफॉर्म के नाम से भी जाना जाता है। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको जो बताना चाहूंगा, देखो जब भी आपका लावा डिपॉजिट होगा और जब लैंडफॉर्म की डेवलपमेंट करता है तो मेनली आपके क्या बनते हैं, रॉक पार्टिकल्स बनते हैं, ठीक है। इनिशियली क्या बनता है, रॉक्स जो है वो डेवलप होते हैं। अब जब रॉक्स डेवलप हो ही जाते हैं तो यहाँ पे जानने की कोशिश करेंगे कि रॉक्स जो है वो किस किस टाइप के होते हैं। आपको पता ही है कि जब लावा आपका आउटपोर हुआ, जब लावा आपका सरफेस पे आके डिपॉजिट हुआ, उस केस में आपके रॉक्स की डेवलपमेंट हुई है, तो रॉक्स को उस टाइम पे हम क्या बोलते हैं, प्राइमरी रॉक्स के नाम से भी जानते हैं। उस टाइम पे रॉक्स क्या कहलाएंगे आपकी, प्राइमरी रॉक्स के नाम से भी हम उनको जानते हैं। Primary rocks are also named as igneous rocks के नाम से भी हम उनको जानते हैं। तो प्राइमरी रॉक्स को ही हम इग्नियस रॉक्स के नाम से भी जानते हैं। अब मुझे यहाँ पे एक और चीज पता लगती है कि जैसे जैसे आपके इग्नियस रॉक्स बनते हैं या प्राइमरी रॉक्स बनते हैं तो इनके ऊपर आउटसाइड सरफेस पे कुछ फोर्स लगता है, जैसे कि विंड एक फोर्स हो सकता है, टेम्परेचर हो सकता है, कोई आपका जो बायोलॉजिकल एक्टिविटीज हैं वो एक फोर्स की तरह काम कर सकती हैं। इन सब फोर्सेस की वजह से वी गेट टू नो कि आपके पास क्या होता है, ये इग्नियस रॉक्स जो हैं वो किसी अदर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती हैं, जिनको क्या बोलते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स के नाम से जानते हैं। तो सेडिमेंट्री रॉक्स या सेकेंडरी रॉक्स भी हम इनको बोल सकते हैं। एंड आफ्टर दैट अगर इन सेडिमेंट्री रॉक्स के ऊपर भी हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर लगता है तो they led to the development of metamorphic rocks. Metamorphic rocks, तो मेटामॉर्फिक रॉक्स की भी डेवलपमेंट हो जाती है। लेकिन हाँ, प्राइमरी जो मेरे पास रॉक्स होती हैं उनको इग्नियस रॉक्स के नाम से भी जाना जाता है। इसी साल यूपीएससी सिविल सर्विसेज में आपका इग्नियस रॉक्स के ऊपर मेंस exam में क्वेश्चन पूछा गया था। प्राइमरी रॉक्स के ऊपर आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि write down some of the important properties and how the primary rocks use to develop. ये आपका क्वेश्चन जो है यहाँ पे पूछा गया था जिसके ऊपर आपको आंसर देना था, राइट।
तो ये आपके सरफेस पे जब रॉक्स बन जाते हैं, उन सरफेस के रॉक्स को क्या बोलेंगे हम, इग्नियस रॉक्स के नाम से जानते हैं। अब मुझे पता लगता है कि देखो जब लैंडफॉर्म डेवलप हो ही गए, क्योंकि जब मैग्मा आपका आउटकम हुई, मैग्मा जब कूल डाउन होना स्टार्ट हुआ तो डेफिनेटली कुछ लैंडफॉर्म्स बने। सबसे पहले हम इंट्रूसिव लैंडफॉर्म के बारे में जानते हैं। इंट्रूसिव का मतलब अभी अभी हमने समझा था कि इंट्रूसिव लैंडफॉर्म वो लैंडफॉर्म होंगे जो इनसाइड दी अर्थ जब मैग्मा कूल डाउन हो जाता है तब जो लैंडफॉर्म डेवलप होते हैं वो इंट्रूसिव टाइप के लैंडफॉर्म्स कहलाते हैं। अब इनसाइड दी अर्थ क्रस्ट जब मैग्मा कूल हुआ तो मुझे यहाँ पे पता लगता है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लैंडफॉर्म जो बनते हैं वो सील्स होते हैं, डाइक होते हैं, बैथोलिथ होते हैं, laccolith, lopolith, phacolith and batholith. Diagram के थ्रू जानने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली ये लैंडफॉर्म किस तरीके के दिखते हैं, क्योंकि ये काफी बार मैच द फॉलोइंग में आ जाता है और मैं आपसे पूछूँगा भी अभी कि मैच द फॉलोइंग के अंदर कौन सा लैंडफॉर्म किस टाइप का है, तब आपको आंसर गलत नहीं करना है, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले आपके आते हैं सील्स। देखो सील्स अगर आप यहाँ पे केयरफुली देखोगे तो आपको पता लगेगा दीज आर द सील्स, ठीक है। ये आपको नजर आ रहे हैं, ये जैसे पा-, पार्ट है आपका वो सील नजर आ रहा है, ये वाला पार्ट जो है आपका वो सील्स की फॉर्म में नजर आ रहा है। मतलब अगर मेरे ये वाला पार्ट है वो भी सील्स की फॉर्म में है, तो मतलब ये हुआ कि अगर किसी मैग्मा चैम्बर से, ठीक है, <clears throat> अगर किसी मैग्मा चैम्बर से जब आपका मैग्मा राइज अप होता है और वो इनसाइड दी अर्थ ही कूल डाउन हो जाए, ठीक है, एंड कुछ इस तरीके से हो कि वो लगभग आपके हॉरिजॉन्टल सरफेस के क्या हो, पैरेलल हो, तो मतलब सील्स में इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, sills are parallel to the horizontal surface. Sills क्या होते हैं, parallel to horizontal surface. Horizontal surface के क्या होंगे, वो पैरेलल होंगे। तो जब आपका सील्स होंगे तो वो होंगे magma parallel to the horizontal surface जो है आपका कूल डाउन हो जाता है, वो आपके सील्स कहलाते हैं। तो right there you can see कि ये देखो कुछ पार्ट जो है वो parallel to the horizontal surface है आपकी, इसलिए वो सील्स कहलाते हैं। दूसरे एक और भी लैंडफॉर्म होते हैं जिनको डाइक्स बोलते हैं। सील्स और डाइक्स में यही डिफरेंस होता है, दोनों की ही थिकनेस बहुत कम होती है, लेकिन डाइक्स जो हैं वो परपेंडिकुलर होते हैं। डाइक्स क्या होंगे आपके, perpendicular to the horizontal surface होंगे। आप सब लोगों को मैं बता दूँ कि आपको gc leong जो यहाँ पे पूरे कॉम्प्रिहेंसिव वे में लाइव डिस्कशन के साथ में करवाई जाएगी। सो आप रोजाना आके अपना gc leong को यहाँ से कंप्लीट कर सकते हैं, so you don't need to worry about the gc leong, ठीक है। हाँ, तो डाइक्स जो है आपका वो क्या होंगे, परपेंडिकुलर टू दी सरफेस, जो अगर कोई कूल डाउन होता है आपका तो वो डाइक्स कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे देखेंगे कि ये जो पार्ट है आपका, दिस पर्टिकुलर पार्ट, ये क्या है आपके लगभग हॉरिजॉन्टल सरफेस के क्या है, परपेंडिकुलर पार्ट देखने को मिलता है। तो अगर मेरे पास कोई लैंडफॉर्म डेवलपमेंट ऐसा है जो कि किस फॉर्म में है आपके perpendicular to the horizontal surface देखने को मिल जाएगा, तो उस केस में इसको क्या बोलूँगा मैं, डाइक्स बोलूँगा।
अब अगर आप भूल जाओ, मान लो exam में भूल जाओ, क्योंकि सील्स और डाइक्स के अंदर कंफ्यूजन हो जाता है, तो अगर आप exam में भूल गए तो आपको पता होना चाहिए, देखो सील्स में डबल एल लगा हुआ, डबल एल का मतलब एक दूसरे के पैरेलल है ये, तो उससे आप याद रखोगे कि parallel to the horizontal surface होगा तो सील्स होंगे, और अदरवाइज क्या होगा आपका, वो ऑटोमेटिकली डाइक्स ही देखने को मिलेंगे। तो बड़ी आसानी से आप इसको रिटेन रख सकते हो, exam के अंदर भूलना नहीं है आपको। चलिए नेक्स्ट आता है आपका बैथोलिथ। बैथोलिथ क्या होता है? Batholith is a dome shape, ठीक है। बैथोलिथ क्या होगा? Something which is dome shape, dome shape में होगा बैथोलिथ, और काफी बीनीथ द अर्थ सरफेस होता है। बैथोलिथ काफी डीप अर्थ सरफेस के अंदर होता है और एक डोम शेप में नजर आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो सरफेस है ये आपका बैथोलिथ कहलाएगा, एक डोम शेप सिस्टम कहलाएगा, जिसको हम क्या बोलते हैं, बैथोलिथ के नाम से जानते हैं। ये क्या कहलाएगा आपका, एक डोम शेप होगा, जो कि क्या कहलाएगा आपके बैथोलिथ का स्ट्रक्चर जो है इसमें नजर आ जाता है। तो राइट here we have batholith, जो कि क्या है आपका एक डोम शेप जो है वो नजर आ जाती है। तो बैथोलिथ होगा डोम शेप। अब आपको एक चीज नजर आएगी कि बैथोलिथ और लैकोलिथ सर दोनों ही डोम शेप हैं, क्योंकि लैकोलिथ को जो डायग्राम मैं देख रहा हूं तो वो भी कुछ डोम शेप है, इजंट it? ऐसा है या नहीं है? इन दोनों में स्टूडेंट्स को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है कि सर बैथोलिथ भी डोम शेप है और लैकोलिथ भी डोम शेप है, तो फिर इन दोनों में डिफरेंस क्या होगा? देखो my dear friends, जब मैं आपको लैकोलिथ की बात करता हूं तो लैकोलिथ जो है वो भी डोम शेप होगा नो डाउट, लेकिन वो किसी स्मॉल और नैरो पाइप से आपका इंट्रूड मैग्मा से कनेक्ट होता है। मतलब जो आपका इंटीरियर मैग्मा है उससे बहुत ही स्मॉल और नैरो, नैरो पाइप से क्या होगा, कनेक्ट होगा। लेकिन बैथोलिथ के केस में ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा। बैथोलिथ के केस में बिल्कुल ऐसा नहीं होगा कि कोई नैरो पाइप से कनेक्टेड है, लेकिन हाँ लैकोलिथ हमेशा ही क्या होगा, नैरो पाइप से कनेक्टेड होगा। मतलब बैथोलिथ के अंदर फर्दर डिपोजिशन के चांसेस काफी ज्यादा हो जाते हैं, ठीक है ना। लैकोलिथ में फर्दर डिपोजिशन सॉरी ज्यादा हो जाता है। तो लैकोलिथ का अगर मैं एग्जाम्पल बात करूं तो हेनरी माउंटेन आपके देखने को मिलते हैं यूएसए के अंदर। यूएसए में जो माउंटेन्स है वो किस टाइप के हैं आपके, लैकोलिथ टाइप के हैं, जिनका कि फर्दर अपलिफ्टमेंट देखने को मिलता है। एक और इंपॉर्टेंट चीज, जब आपका सरफेस का इरोजन हो जाता है, जब सरफेस का इरोजन हो जाता है तब ये लैकोलिथ इट इज पॉसिबल कि आपके इरोजन के बाद ये क्या हो जाए, आपके आउटर सरफेस पे विजिबल हो। अदरवाइज लैकोलिथ जो है वो आउटर सरफेस पे विजिबल नहीं होते हैं। लेकिन हाँ बैथोलिथ तो काफी deep beneath the earth surface होते हैं, तो मतलब उनका कॉम्प्लिकेटेड है कि वो आपके सरफेस पे विजिबल हो पाए। अब एक और आपका सरफेस होता है जिसको बोलते हैं लैपोलिथ। अब लैपोलिथ क्या होता है? ये होता है कुछ सोशल शेप में। आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे लैपोलिथ आपको नजर नहीं आ रहा, लेकिन मैं ड्रॉ करता हूं आपके लिए कि लैपोलिथ किस टाइप का नजर आता है। जैसे ये डोम शेप थी ना, लैपोलिथ कुछ अपोजिट होगा, कुछ इस टाइप का शेप जो है वो आपको नजर आएगी, वो लैपोलिथ होगा। मतलब एक डोम शेप की बजाय एक सोशल शेप जो है आपको लैपोलिथ में नजर आती है, एक सोशल शेप जो है नजर आएगी। मतलब इसके अंदर जो पार्टिकल्स होंगे वो कुछ सोशल शेप के अंदर नजर आएँगे बजाय कि डोम शेप के। वो क्या कहलाएगा आपका, वो कहलाएगा आपका लैपोलिथ। जैसे लैप होती है ना, गोदी होती है जैसे, उससे आप याद रख सकते हो कि लैपोलिथ मतलब something which is सॉसर इन शेप, तो यहाँ पे हम कुछ प्लेस कर सकते हैं, आप कुछ को ऐसा ऐसा होगा। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज है, जहां पे लैपोलिथ बनता है ना, वहां पे लैंड के सबडक्शन के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, ठीक है। लैंड जो सबडक्शन होता है आपका वो काफी ज्यादा होता है, land subduction is very high in case of lopolith, क्योंकि वो सॉसर शेप में होता है और उस केस में आपका काफी ज्यादा स्पेस जो है वो लगभग वैकेंट रहता है, इसलिए जो प्रेशर पड़ता है उससे आपकी सोशल शेप जो है वो आपका डिप्रेस हो जाती है। तो काफी ज्यादा जो ब्लॉक्स माउंटेन बनते हैं ना, ब्लॉक माउंटेन जैसे बनते हैं, तो उसमें हम देखते हैं कि आपका क्या बनता है, हॉर्स्ट और ग्रेबन बनते हैं, ठीक है ना, हॉर्स्ट और ग्रेबन्स बनते हैं। तो ग्रेबन्स जो बनते हैं आपके वो मेनली कहाँ बन जाते हैं आपके, आपके लैपोलिथ के ऊपर ग्रेबन्स देखने को मिल जाते हैं। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट लैंडफॉर्म डेवलप होता है और वो होता है आपका फैकोलिथ टाइप का लैंडफॉर्म। फैकोलिथ जो लैंडफॉर्म होता है वो होता है वेवी स्ट्रक्चर में, ठीक है। ये क्या होता है आपका, वेवी स्ट्रक्चर में होता है। वेवी स्ट्रक्चर का मतलब हो गया कि फैकोलिथ के अंदर आपका क्या होगा, एंटीक्लाइन और सिंक्लाइंस बनते हैं। If you will look at this तो मुझे क्या पता लगेगा कि आपका कुछ इस टाइप के अगर लैंडफॉर्म अर्थ के इंटीरियर में बन रहे हैं तो एंटीक्लाइन और सिंक्लाइंस जो बन रहे हैं आपके, ठीक है ना, वो क्या कहलाएंगे आपके एंटीक्लाइंस और सिंक्लाइंस की जो फॉर्मेशन। अगर इस टाइप का लैंडफॉर्म कोई डेवलप होता है, वेवी स्ट्रक्चर में अगर कोई लैंडफॉर्म डेवलप होता है इनसाइड द अर्थ क्रस्ट, तो उसको हम क्या बोलते हैं, फैकोलिथ। इंग्लैंड के अंदर जो वैलीज हैं वो they are the best example. England के अंदर जो इंट्रूसिव लैंडफॉर्म्स है they are the best example जो किसके अंदर है आपके वेवी स्ट्रक्चर के अंदर नजर आ जाते हैं। तो आपका वेवी स्ट्रक्चर जो है वो फैकोलिथ की कैटेगरी के अंदर आ जाता है। तो this is again for your testing कि बैथोलिथ आप फटाफट बताएं मुझे कि बैथोलिथ कैसा होता है। क्या बैथोलिथ सोसर इन शेप है, क्या बैथोलिथ डॉम इन शेप है, क्या बैथोलिथ डॉम विद आपका कोई पाइप कनेक्टेड है पोर्शन होता है? बताइए बैथोलिथ क्या होता है, ठीक है, दिस इज फॉर यू। बताइए बैथोलिथ क्या होता है। Dome shape, dome with pipe, dome with pipe connection, saucer shape और वेवी स्ट्रक्चर। बताइए आपका बैथोलिथ जो है वो किस टाइप का होगा? कैन यू टेल मी कि क्या होगा batholith? Who will give the first answer? Let me see, मैं बोलूंगा कौन कौन पहले आंसर देता है, I will tell your name, ठीक है। चलिए <clears throat> अब सवाल आता है कि सर ये ओरिजिन Vulcanism का होता क्यों है, मतलब एक volcano ओरिजिनेट क्यों होता है, क्या कारण होते हैं जिनकी वजह से volcano जो है वो ओरिजिनेट होता है। तो यहाँ पे आपको एक थ्योरी जो है वो सीखने की रिक्वायरमेंट है। हालांकि gc leong भी और नहीं दी हुई, पर हमारा काम है gc leong को बड़े कॉम्प्रिहेंसिव वे से डिस्कस करना, इसलिए हम पहले बात करते हैं कि वो थ्योरी क्या है जो बताती है कि आपका ओरिजिन जो है वॉल्केनोज का कैसे होता है। तो राइट देयर आप देखने को मिलेगा कि आपने एक थ्योरी का नाम काफी ज्यादा सुना होगा, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी।
प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, ठीक है। तो थ्योरी का नाम है आपका प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। उस केस में जब थ्योरी की हम बात करते हैं, ठीक है, थ्योरी की जब हम बात करते हैं तो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी मुझे क्या बताती है? प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी मुझे बताती है कि right here what do we have, एक आपके पास प्लेट है जो कॉन्टिनेंटल प्लेट होगी और दूसरी आपके पास प्लेट होगी जो ओशियनिक प्लेट होगी। मतलब दो प्लेट जब कॉन्टिनेंटल ओशियन हो या फिर एक प्लेट ओशियन हो और दूसरी प्लेट भी ओशियन हो, इन दोनों के केस में जब आपका कन्वर्जेंस मोशन होता है, ठीक है, इन दोनों प्लेट्स के केस में जब आपका कन्वर्जेंट मोशन होता है तो मुझे पता लगता है ओशियन प्लेट, जो भी ओशियन प्लेट होगी वो सबडक्ट हो जाती है। अब इस केस में तो दोनों ही ओशियन प्लेट हैं, तो उस केस में मुझे पता लगता है दोनों ओशियन प्लेट होने की वजह से आपकी जो लार्जर वन है जिसका एरिया ज्यादा है वो जल्दी ही सबडक्ट हो जाती है। तो इन दोनों के सबडक्शन से, क्योंकि आपको पता है अर्थ के इंटीरियर में टेम्परेचर काफी ज्यादा है, तो volcanism होगा और उसी वॉल्केनिक इरप्शन की वजह से आपका क्या होता है, बेसिकली लावा जो है वो आउटफॉर्म होता है, तो volcanism डेवलप होता है। इसके अलावा एक और भी पोर्शन है जिसमें हमने देखा था कि आपका हीट अगर ट्रांसफर, टेम्परेचर डिफरेंस अगर ज्यादा हो जाता है तो उस केस में भी आपका हीट ट्रांसफर जो है वो देखने को मिल जाता है। तो right there we also have कि आपका वॉल्केनिक इरप्शन जो है वो देखने को मिल जाए। एक और इंपॉर्टेंट चीज जो यहाँ पे नजर आती है वो ये कि जब हम ओरिजिन ऑफ volcanoes की बात करते हैं तो हीट का ट्रांसफर मतलब टेम्परेचर का डिफरेंस होना बहुत ज्यादा जरूरी है, और वो टेम्परेचर डिफरेंस एटलीस्ट इतना होना चाहिए कि आपका मैग्मा या लावा क्या हो, मॉल्टन स्टेज में हो। मतलब अर्थ का इंटीरियर जब मॉल्ट हो जाता है, मेल्टन, मेल्टेड फॉर्म में हो जाता है, then only it is possible कि आपका लावा जो हो ट्रांसफर हो सके। अब मुझे एक और चीज भी पता लगती है, क्या मुझे ये पता लगता है कि जब आपका वोल्केनिक इरप्शन होता है तो काफी अलग-अलग टाइप के पार्टिकल्स जो हैं वो बाहर निकलते जाते जाते हैं। वेरी गुड, अवंतिका ने बताया कि हैवी प्लेट सबडक्ट होगी, that is good Avantika, that is good, and thanks Shikha for your, uh, wishes. हाँ, तो यहाँ पे मुझे नजर आता है कि आपका जो वॉल्केनिक इरप्शन है वो आपने भी देखा होगा, कई बार हम न्यूज में सुनते हैं कि वॉल्केनिक इरप्शन हुआ और इतना ज्यादा ब्लास्ट हुआ कि earthquake भी क्रिएट हो गया। और कई बार हम ऐसी फोटोज देखते हैं जिसमें मुझे पता लगता है कि वोल्केनिक इरप्शन बहुत जेन्युइन, बहुत जेंटल फॉर्म में हो रहा था। तो राइट देयर मुझे पता लगता है कि जो आपका जेन्युइन या जेंटल फॉर्म में इरप्शन हो रहा था उस इरप्शन को हम क्या बोलते हैं, वो इरप्शन मुझे ये कहलाता है कि आपका बसाल्ट जो है, मतलब जो लावा है वो कुछ डिफरेंट टाइप का था। तो दो टाइप के आपके लावा आउटपोर होते हैं। एक लावा ऐसा होता है जो किस टाइप का होगा, एंडेसाइटिक टाइप का लावा होगा, ठीक है, एंडेसाइटिक टाइप का लावा होगा। और दूसरा लावा ऐसा होता है जो किस टाइप का होगा, बसाल्टिक टाइप का लावा होता है। One is andesitic type of lava और दूसरा बसाल्टिक। जो एंडेसाइटिक लावा होता है उसको हम एसिडिक लावा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, it is also named as एसिडिक लावा। और जो बसाल्ट टाइप होता है it is also named as basic lava, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, बेसिक लावा के नाम से भी जानते हैं। अब सवाल आता है कि what is the difference between the acidic और बेसिक या एंडेसाइटिक या बसाल्टिक लावा। जरा देखिए, इसमें सिर्फ होता है डिफरेंस आपके सिलिका का। अमाउंट ऑफ सिलिका जो है वो बहुत हाई होता है when it is acidic lava, ठीक है। अमाउंट ऑफ सिलिका जो है वो काफी हाई होता है जब आपका आता है एसिडिक लावा, और अमाउंट ऑफ सिलिका बहुत लो होगा जब आपका आता है बसाल्टिक लावा। अब सिर्फ इतना ही नहीं है कि सिर्फ एसिडिक और बसाल्टिक हो गया, इसके अलावा कोई भी डिफरेंस नहीं है। राइट देयर मुझे पता लगता है कि आपके एंडेसाइटिक और बसाल्टिक के अंदर डिफरेंस ये भी होता है कि उनके अंदर विस्कोसिटी कैसी है। मतलब अगर मेरे पास एसिडिक लावा होगा तो ये हाईली विस्कस इन नेचर होगा, this will be highly viscous in nature. लेकिन जब मैं यहां पे बात करता हूं इस केस में बेसिक लावा तो लो विस्कोसिटी देखने को मिल जाती है, ठीक है। इस केस में विस्कोसिटी क्या होती है, काफी लो विस्कोसिटी जो है वो देखने को मिल जाती है। तो at that place high viscosity is there, at this place आपका क्या होगा, विस्कोसिटी बहुत कम होगी। And that is good. Avantika, yes Tripti, good evening. And Avantika ने बताया कि कलर का डिफरेंस भी होता है, तो यस आपका जो एसिडिक लावा होता है और जो बेसिक लावा होता है दोनों में क्या होता है, कलर का डिफरेंस। ये क्या होगा आपका कलर डिफर करेगा कि ये लाइट इन कलर होता है और ये लावा आपका क्या होता है, डार्क इन कलर होता है, ठीक है। ये लावा क्या होगा आपका, डार्क इन कलर होगा। दैट इज गुड कि डेंस भी होता है और आपका डिफर कलर में भी करता है, that is a good difference. तो यहाँ पे मुझे पता लगता है कि डेफिनेटली ये डिफरेंसेस जो है मुझे वो नजर आ रहे हैं। तो ये चीज यहाँ पे मुझे नजर आती है कि एसिडिक या बसाल्टिक में भी आपका ओरिजिन है ऑफ volcano डिपेंड करता है। एक और इंपॉर्टेंट चीज ये भी मुझे पता लगता है कि समटाइम जो लावा है उनमें से जरूरी नहीं कि आपका मैग्मा ही आउटपोर हो, समटाइम एश पार्टिकल्स भी आउटपोर हो सकते हैं, समटाइम आपका बेसिकली काफी गैसियस पार्टिकल्स भी आउटपोर हो सकते हैं, ठीक है ना। हाँ, तो गैसियस पार्टिकल और आपके एश पार्टिकल भी आउटपोर हो सकते हैं। तो ये आपका देखने को मिल जाता है Vulcanism का मेन स्ट्रक्चर, जहां पे मुझे पता लगा कि दो प्लेट में से जब भी टेम्परेचर डिफरेंस होगा तो लावा आउटपोर करेगा। और एक और इंपॉर्टेंट चीज आप हमेशा याद रखना, जब भी लावा आपका कन्वेक्शन लिम्स होती है, राइट देयर आप देख सकते हैं कि अगर मैं यहाँ पे इस प्लेट के ऊपर मैं बोलता हूं कि at this plate there is a rising limb of convection current, तो rising limb of convection current का मतलब होता है डाइवर्जेंट बाउंड्री, ठीक है। Rising limb of convection current का मतलब होता है डाइवर्जेंट बाउंड्री, क्योंकि यू कैन लुक एट कि यहाँ पे फोर्स क्या होंगे, एक दूसरे एक बाउंड्री को क्या करेंगे, फोर्स लगाएंगे और एक दूसरे के अवे लेके जाएंगे, टेंशनल फोर्स क्रिएट करेंगे, तो ये क्या होगा आपका टेंशनल बाउंड्री की तरह भी नजर आ जाता है, राइट। सो ये आपकी क्या करता है, टेंशनल बाउंड्री को भी क्रिएट करता है। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे नजर आती है कि rising limb of convection current अगर डाइवर्जेंस है तो फिर descending limb of convection current क्या होंगी, वो आपकी कन्वर्जेंस नेचर को शो करती है।
अब सवाल आता है कि भाई टाइप्स ऑफ लावा की अगर मैं बात करूं तो लावा कितने डिफरेंट टाइप्स के हो सकते हैं, how many different types of lava are possible, कितने डिफरेंट टाइप के लावा जो है वो पॉसिबल हैं। देखिए सबसे पहले तो मैं आपको लावा जो है वो एज के बेस पे भी बता देता हूं, ठीक है। एज के बेस पे मतलब कई बार ऐसा होता है कि एक लावा जो है वो आपका लगातार इसमें से volcanism हो रहा है, कॉन्टिन्यूअस volcanism है यहाँ पे, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं एक्टिव लावा। इसकी परफॉर्मेंस के बेस पे हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे एक्टिव लावा, ठीक है। एक ऐसा लावा जिससे लगातार जो है मॉल्टन मैग्मा जो है वो बाहर निकल रहा है, तो उसको मैं बोलता हूं एक्टिव लावा। उसके बाद एक ऐसा लावा होता है, एक ऐसा volcano होता है जहां से आपका अभी तो कुछ भी आउटपोर नहीं हो रहा, बट ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है कि फ्यूचर में भी नहीं होगा, इसलिए उसको बोलते हैं हम डॉर्मेंट लावा, ठीक है। उसको हम क्या बोलते हैं, डॉर्मेंट volcano, ठीक है, डॉर्मेंट volcano. और अगर मेरे पास ऐसी सिचुएशन आ जाए किसी volcanism में कि this volcanism is no more, मतलब देयर इज नो पॉसिबिलिटी कि यहां से कोई फर्दर लावा आउटपोर हो सकता है, तो उसको बोलते हैं एक्सटिंक्ट volcano, ठीक है। तो on the basis of activity हमने तीन पार्ट में अपने volcanism को डिवाइड किया। एक ऐसा volcanism जिसमें लगातार आउटपोर होता रहेगा तो वो एक्टिव लावा कहलाएगा। एक ऐसा volcanism जो आपका क्या होगा, बेसिकली अभी कुछ आउटपुट देखने को नहीं मिल रहा, लेकिन हाँ इन फ्यूचर हो सकता है, वो डॉर्मेंट कहलाएगा। और अगर फ्यूचर में भी पॉसिबिलिटी नहीं होगी तो उस केस में हम उसको एक्सटिंक्ट लावा के नाम से जानेंगे, मतलब वो लावा अब क्या हो चुका है आपका, खत्म हो चुका है, एक्सटिंक्ट लावा की फॉर्म वो कहलाएगा। So these are the differences जो मेरे को यहाँ पे नजर आ जाते हैं। इसके अलावा भी मेरे पास कुछ टाइप के वोल्केनोज होते हैं, जिसके अंदर एक volcano होता है जिसको मैं फिशर टाइप volcano बोलता हूं। अब ये फिशर का क्या मतलब होता है? वैसे तो जनरल लाइफ में ये फिशर वर्ड हम सुनते हैं कि फिशर का मतलब होता है दरार, ठीक है, किसी एरिया के अंदर दरार आ जाना वो क्या कहलाता है आपका, वो फिशर volcano कहलाता है। तो मतलब अगर मान लो आप एग्जाम्पल लेते हो मिड ओशिनिक रिजेस का, तो मिड ओशिनिक रिजेस के सराउंडिंग जो एरियाज है वहां से भी लावा लगातार आउटपोर हो रहा होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, फिशर लावा के नाम से जानते हैं, जहां पे काफी इलोंगेटेड जो एरियाज हैं वो क्रैक हो जाता है, क्रैक्स क्रिएट हो जाते हैं और क्रैक्स से क्या होता है, लगातार लावा निकलता है। तो वो मिड ओशिनिक रिज वाला एरिया आपका फिशर volcano के नाम से जाना जाएगा। अब एक और होता है आपका जिसको बोलते हैं हम डोम volcano. डोम volcano जो होता है आपका वो मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसे भी होता है कि डोम volcano आपके अंडर द वाटर बॉडी बन जाता है, ठीक है। आपका क्या होगा, अंडर द वाटर बॉडी जो है आपका लावा देखने को मिल जाता है, उसको हम डोम volcano के नाम से जानते हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पे क्या होगा, आपका वॉल्केनिक इरप्शन होता है, लेकिन यहाँ जो वेंट होता है उसमें समटाइम वाटर फिलअप हो जाता है, इसलिए वो धीरे धीरे आपका अपलिफ्ट होना शुरू हो जाता है, वो डोम volcano के नाम से जाना जाता है। अब एक और चीज भी आप देखेंगे, यहाँ पे एक और volcano होता है जिसको ऐश या सिंडर volcano बोलते हैं। मतलब एक ऐसा volcano जहां से ऐश निकलता है ज्यादा अमाउंट में, और एक एसिडिक टाइप का लावा ये देखने को मिल जाता है। तो एसिडिक होगा तो डेफिनेटली एक कोन शेप बनाएगा, क्योंकि डिपोजिशन ज्यादा होगा, इसकी विस्कोसिटी ज्यादा होती है। Definitely Avantika, mid oceanic ridge, Mount Popa, Mount Vesuvius, ये इसके बेस्ट एग्जाम्पल हो जाते हैं। और एक होता भी काल्डेरा। काल्डेरा क्या होता है? काल्डेरा कुछ ऐसा होता है सिचुएशन कि मान लो आपका इस टाइप का लावा लैंडफॉर्म डेवलपमेंट हुआ, अब इसके बाद में क्या हुआ, अगर आउट ऑफ द सडन यहाँ पे ब्लास्ट हो जाए, ठीक है, तो क्या होगा, आपका एक काफी सारा पोर्शन जो है वो सर्कुलर शेप में वैकेंट हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो काफी सारा पोर्शन सर्कुलर शेप में वैकेंट हो जाएगा और एक नए कोन की फॉर्मेशन जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो वो क्या कहलाता है आपका, काल्डेरा कहलाता है। सम टाइम इवन ये भी होता है कि आपका एक वॉल्केनिक इरप्शन जब हुआ वो स्टेबलाइज हो जाता है, नीचे से लावा आउटपोर नहीं हो रहा होता, वो कंप्लीट हॉलो हो जाता है। हॉलो है तो वो सबडक्ट भी कर जाता है और उसमें वाटर फिलअप भी हो जाता है, जिसको काल्डेरा लेक के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। वो क्या कहलाता है आपका, काल्डेरा लेक्स के नाम से भी जानते हैं। तो सिंपली मैं ये कह सकता हूँ कि अलग-अलग टाइप के लैंडफॉर्म्स जो है आपके वो लगातार डेवलप जो है वो होते रहते हैं, right. So these are something which is important part जो मुझे Vulcanism के अंदर नजर आता है, जो आपके gc leong के अंदर गिवन है। तो ये आपका पहला पार्ट है। तो थर्ड चैप्टर को एक बार आप रीडिंग देंगे, हाफ ऑफ द चैप्टर है जिसको हम कल डिस्कस करेंगे। जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपको बताना चाहूंगा, those people who are searching for the live foundation batch, तो आपका बैच 7 दैट ऑलरेडी हैड स्टार्टेड, लेकिन उसके एडमिशंस जो है that are going to close on thirty first of October, I think 2 और 3 डेज जो है आपको मिलते हैं। तो राइट हियर ये last foundation batch, if you want to join, तो एक अफोर्डेबल प्राइस के ऊपर आप अभी भी एडमिशन इसमें ले सकते हैं eighteen triple nine only by using the code Kapil live. और अगर इस सेशन की पीडीएफ को आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप कपिल भारद्वाज ऑफिशियल के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और फर्दर लिंक्स के लिए भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। एंड यस, अगर मुझसे बात करना चाहते हैं, कोई डाउट फेस कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम फेस हो रही है, तो kapil dot bhardwaj twenty twenty two पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। Okay guys, then thank you very much, all the very best. Next session में फिर से मिलते हैं। Uh,.